गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, पिछले कई दिनों से या तो यूँ कहे एक दो महीनों से कोरोना वायरस के कारण पूरी दुनिया परेशान है। तो और उसको सभी स्कूल और कॉलेजेस वगैरह बंद है। तो हमारी स्कूल भी उसी प्रकार लॉकडाउन है, बंद है। तो इस प्रकार हम वीडियो लेक्चर के माध्यम से हमारी पठन पाठन की प्रक्रिया को शुरू करेंगे। आपने कक्षा पाँच में बहुत सारी चीज़ें पढ़ी संस्कृत में, जैसे कि संस्कृत अल्फ़ाबेट्स, फिर संयुक्त अक्षर, फिर धातु के रूप या तो शब्द के रूप वगैरह। तो वो जो था कक्षा पाँच में, वो एक बेसिक आपको भाषा का नॉलेज हो, उसके कारण थोड़ी ऊपर ऊपर की बातें आपको सिखाई गई थी। अब कक्षा सिक्स में इन डेप्थ यानी कि जो आपने पढ़ा है उसमें से बहुत सारे टॉपिक रिपीट होंगे, बट थोड़ी गहराई के साथ। तो चलिए आज का हमारा लेक्चर शुरू करते हैं। तो जैसा मैंने पहले आपको बताया कि आपने कक्षा पाँच में भी संस्कृत वर्णमाला पढ़ा था और कक्षा छः का भी आपका पहला जो चैप्टर है वो है संस्कृत वर्णमाला, ठीक है। तो आ, आ, हमने पहले कक्षा छः में पढ़ा था कि भाई संस्कृत में क से लेकर ह तक के वर्ण व्यंजन है और स्वर है, ये वो। हम इसमें भी जैसा मैंने आपको बताया कि भाई इन डेप्थ आपको बात सिखाई गई होगी। तो मैं आपको पहले पढ़कर ही बोल समझा देता हूँ, सुना देता हूँ, फिर उसको हम समझेंगे। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। उसमें से जो पहला स्वर है उसके तीन पार्ट्स बताए गए हैं। पहले तो संस्कृत वर्णमाला में तेरह स्वर है जो निम्नलिखित तीन भागों में विभाजित है। पहला विभाग है ह्रस्व स्वर, अ, छोटा ई, छोटा उ, छोटा रू और लृ, ये पांच है और इन्हें मूल स्वर भी कहते हैं। फिर दूसरा प्रकार स्वर का है वो दीर्घ स्वर है, उसमें आ, बड़ा ई, बड़ा उ और बड़ा रू आता है। और जो तीसरा प्रकार है वो है संयुक्त स्वर, यानी कि जो दो स्वरों से मिलकर बना हो उसे संयुक्त स्वर कहते हैं। वो होते हैं ए, आई, ओ और औ।
और जो दूसरा प्रकार है अक्षरों का, वो है व्यंजन। तो वो व्यंजन भी दो प्रकार के हैं। एक तो व्यंजन कितने हैं? तैतीस है, और वो भी दो भाग, तीन भागों में विभाजित है। पहला विभाग है स्पर्श व्यंजन, दूसरा विभाग है अंतस्थ व्यंजन, और तीसरा विभाग है ऊष्म व्यंजन। तो सबसे पहले हम स्वर और व्यंजन क्या है उसे समझते हैं और फिर उनके विभागों को समझते हैं। आपने इंग्लिश भाषा में पढ़ा है कि भाई A B C D A से लेकर जेड तक, राइट? अब उसमें ए ई आई ओ और यू ये जो पांच है वो वोवेल्स होते हैं और बाकी के जो होते हैं वो कॉन्सोनेंट्स होते हैं। सभी भाषा में अपनी एक वर्णमाला होती ही है, जैसे इंग्लिश में A B C D E F G H वगैरह वो उनकी वर्णमाला है। हिंदी में क ख ग घ वो हिंदी की वर्णमाला है, गुजराती में भी क ख ग घ और सिमिलरली संस्कृत में भी क ख ग घ वो उनकी अपनी वर्णमाला है। But Sanskrit is considered to be one of the most ancient language. तो सबसे पहले जो भाषा थी वो संस्कृत ही थी। तो उसमें दो प्रकार के स्वर आई I mean mean, अक्षर आपको मिलते हैं। एक प्रकार के अक्षर है स्वर, यानी कि जो इंग्लिश में जिसे हम वोवेल कहते हैं उसे संस्कृत में स्वर कहते हैं। इंग्लिश में पांच ही वोवेल है, जबकि संस्कृत में थर्टीन वोवेल्स है, तेरह स्वर है। मैं पहले तेरह के तेरह आपको गिना देता हूं, फिर उसको हम ये तीन भागों में विभाजित करेंगे। गिनते जाइएगा। अ, आ, ई, बड़ा ई, छोटा उ, बड़ा उ, छोटा रू, बड़ा रू, लू, ए, ऐ, ओ, औ, राइट? तो पहले दस और ये तीन तेरह। अब आपको प्रश्न होगा और अम और अह क्यों नहीं आया? क्योंकि वो स्वर में नहीं आते, वो मूल रूप से उसे अयोगवाह कहते हैं। स्वर ये तेरह ही स्वर है। अब जैसे मैंने आपको पांच दो मिनट पहले पढ़ के सुनाया था कि भाई स्वर तेरह है, वो तो आपने समझ लिया। अब उसमें तीन विभाग बनाए गए हैं, यानी कि those 13 vowels are divided into three segments.
पहला है, वो है ह्रस्व स्वर। ह्रस्व यानी कि छोटी मात्रा और दीर्घ यानी कि बड़ी मात्रा। तो आप अ से लेकर औ तक के स्वर, तेरह स्वर जो देखेंगे, उसमें आपको पाँच ऐसे स्वर मिलेंगे जो कि ह्रस्व स्वर कहे जाते हैं। कौन से कौन से? अ, फिर छोटा ई, फिर छोटा उ, फिर छोटा रू और पांचवा लू। ये पाँच है, वो ह्रस्व स्वर है। दूसरा विभाग स्वर का है दीर्घ स्वर। उसमें कौन से कौन से आएँगे? तो वो चार आएँगे। कौन से कौन से? आ, बड़ा ई, बड़ा उ और बड़ा रू। कितने हुए? पाँच ह्रस्व स्वर और ये चार दीर्घ स्वर। नौ हो गए। अब बचे कितने? चार। कौन से कौन से? ए, आई, ओ और औ। ये चार है, उन्हें संयुक्त स्वर कहते हैं। यानी कि वो दो स्वरों से मिलकर ये बना है, इसलिए अ और ई मिलकर ए बना है, इसलिए ए है वो संयुक्त स्वर है। सिमिलरली आ और ए मिलकर आई बना है, अ और उ मिलकर ओ बना है और आ और ओ मिलकर औ बना है। समझ में आ गया? फिर से मैं एक बार रिपीट कर देता हूं। अ, आ, ई, I mean छोटा ई, बड़ा ई, छोटा उ, बड़ा उ, छोटा रू, बड़ा रू, लू, ए, आई, ओ, औ, ये टोटल थर्टीन स्वर होते हैं और इन तेरह स्वरों को तीन विभाग में विभाजित किया गया है। पहला विभाग है ह्रस्व स्वर, जिसमें अ, छोटा ई, छोटा उ, छोटा रू और लू, ये पाँच आते हैं। दूसरा विभाग है दीर्घ स्वर, उसमें आ, बड़ा ई, बड़ा उ और बड़ा रू, ये चार आते हैं। और तीसरा विभाग है संयुक्त स्वर, जिसमें ए, आई, ओ और औ, ये चार आते हैं। इस प्रकार तेरह स्वर होते हैं और तीन विभागों में विभाजित है। उसके बाद है आपका दूसरा, दूसरे प्रकार के जो अक्षर होते हैं वो है व्यंजन। जैसे मैंने आपको पहले बताया, व्यंजन भी तीन भागों में विभाजित है, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन।
तो सबसे पहले हम देखते हैं स्पर्श व्यंजन। टोटल नंबर ऑफ़ व्यंजन कितने हैं? थर्टी थ्री, तैतीस। और वो तैतीस तीन भागों में विभाजित है। उसमें से पच्चीस, चार और चार ऐसे मिलाकर तैतीस होते हैं। पच्चीस और चार उनतीस और उनतीस और चार तैतीस। तो जो पहले पच्चीस स्वर व्यंजन है वो होते हैं स्पर्श व्यंजन। कौन से कौन से? क, ख, ग, घ और फिर जो पांचवा होता है क वाली लाइन में वो होता है ङ, नाक में से बोला जाता है, इसलिए उसे अनुनासिक भी कहते हैं। एक्चुअली मैं आपको एक पिक्चर ही दिखाता हूं। देखिए, ये जो चित्र है उसमें जो सब हर एक लाइन में जो लास्ट वाला है वो हर एक लाइन का अनुनासिक होता है। और आप देख सकते हैं कि क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग, ऐसे पांच वर्ग भी आपको यहाँ दिए गए हैं। तो इससे आपको समझने में आसानी रहेगी। देखिए, a group of letters are called वर्ग। तो पांच अक्षरों का, पांच व्यंजनों का एक समूह बनकर एक वर्ग बनता है। तो क पहला है क, और क के नाम से वो पूरा जो लाइन है वो क वर्ग कहलाएगी। और क वर्ग में आएगा क्या? क, ख, ग, घ और ङ, नाक से बोला जाएगा। दूसरा है च, पांच वर्ग क च ट त प, ऐसे उसकी शॉर्ट फॉर्म है। तो क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग। तो क हमने देखा, क, ख, ग, घ और ङ। दूसरा वर्ग है च वर्ग, उसमें कौन से कौन से व्यंजन आते हैं? च, छ, झ, ज और ञ। ञ नाक में से आपको थोड़ा मुंह ऐसे बिगाड़ कर ञ, जैसे वो था पहली लाइन में लास्ट लेटर, वो था ङ, वो भी थोड़ा आपको यहाँ आप उंगली रखकर बोलिए ङ। दूसरा लाइन में लास्ट लेटर ञ, यहाँ नाक पर हल्के से उंगली रखिएगा तो आपको हल्का सा कंपन महसूस होगा, वाइब्रेशन महसूस होगा। फिर तीसरी लाइन है, यानी कि तीसरा वर्ग है ट वर्ग, उसमें क्या आएगा? ट, ठ, ड, ढ और ण।
नेक्स्ट है त वर्ग, उसमें क्या आएगा? त, थ, द, ध और न। और लास्ट है वो है प वर्ग, उसमें आएगा प, फ, ब, भ और म। ठीक है, तो इस प्रकार पांच पांच अक्षर की पांच लाइन है, इसलिए 25 होते हैं, राइट। फिर से मैं दोहरा देता हूं, टोटल नंबर ऑफ व्यंजन are 33, they are divided into three parts, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन। स्पर्श व्यंजन में टोटल 25 व्यंजन है, उसमें ये 25 इस प्रकार है: क, ख, ग, घ, ङ, च, छ, झ, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न और प, फ, ब, भ और म, राइट। अब आता है दूसरा प्रकार व्यंजन का, वो होता है अंतःस्थ, यानी कि जो अक्षर बोलते वक्त ज्यादा हमारे मुंह में से ज्यादा एयर ब्लो बाहर नहीं होती, या तो जिनका उच्चारण मुंह में से ही बहुत ही गम कम गतिविधि से हो जाता है, इसलिए उनको अंतःस्थ कहते हैं। अंतः माने अंदर ही स्थ रहने वाले। जब आप क बोलते हैं तो थोड़ा सा स्लाइटली हवा बाहर निकलती है, बट आप बोलिए य, र, ल, व, बहुत ही आपको कम मेहनत करनी पड़ेगी और एयर ब्लो भी बाहर नहीं होगा, इसलिए उसको अंतःस्थ कहते हैं। तो ऐसे अंतःस्थ व्यंजन कितने हैं? चार, य, र, ल, व। और लास्ट में जो चौथा तीसरा पार्ट है व्यंजन का, वो है ऊष्म व्यंजन। उसमें भी चार व्यंजन है। कौन से कौन से? श, श, स और ह। इसको ऊष्म क्यों कहते हैं? क्योंकि ये चार लेटर बोलते वक्त हमारे मुंह में से हल्का सा एयर ब्लो, हवा बाहर थ्रो होती है, इसलिए उसको ऊष्म कहते हैं। अब बोलिए स, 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 ह, तो आपके मुंह में से हल्की सी या तो उससे थोड़ी ज्यादा हवा बाहर निकलेगी, इसलिए उसको ऊष्म व्यंजन बोलते हैं, राइट। तो इस प्रकार और ये जो श श स और ह है, इन तीनों श की भी अपनी एक आइडेंटिटी है। पहला जो श है, वो है तालव्य। दूसरा जो श है, वो है मूर्धन्य। और तीसरा जो स है, वो है दंत्य। ठीक है? तो इस प्रकार ये जो दो मुख्य अक्षरों के प्रकार है, वो है स्वर और व्यंजन। स्वर में तीन पार्ट, व्यंजन में तीन पार्ट, स्वर के तीन पार्ट, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और संयुक्त स्वर, व्यंजन के तीन पार्ट, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन। ठीक है? तो आज के लिए इतना रखते हैं, बाकी का नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे।